निम्नलिखित संख्याओं को परिमेय संख्या के सॉरी निम्नलिखित संख्याओं को परिमेय संख्या के या सरलतम रूप में लिखें। जैसे पहला क्वेश्चन ज़ीरो पॉइंट टू पर रेकरिंग, इसको रेकरिंग पढ़ते हैं। तो मान लेंगे हम लोग, माना कि x बराबर ज़ीरो पॉइंट टू पर रेकरिंग। अब देखिए जितना अंक पर रेकरिंग रहता है, मतलब एक अंक पर है, यानी कि यही संख्या जो है बार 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 दोहराएगी। जैसे देख लेते हैं x बराबर ज़ीरो पॉइंट दो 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 दो, मतलब ऐसा ही दो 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 चलते रहता है। तो देखिए अब आगे, यानी कि जितना अंक पर रेकरिंग रहेगा उतना ज़ीरो से गुना करेंगे। जैसे एक अंक पर रेकरिंग रहेगा तो दस से गुना करेंगे, दो अंक पर रेकरिंग रहेगा तो एक सौ से गुना करेंगे, तीन अंक पर रेकरिंग रहेगा तो एक हजार से गुना करेंगे। मतलब एक ज़ीरो बढ़ाते, मतलब जितना अंक पर रेकरिंग उतना ज़ीरो से गुना करते हैं हम लोग। तो देखिए अभी एक अंक पर रेकरिंग है, इसलिए हमको कितना से गुना करना पड़ेगा, दस से। तो यहाँ लिखेंगे दोनों तरफ, एक तरफ कर नहीं सकते हैं इसलिए दोनों तरफ पहले इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। दोनों तरफ दस से गुना करने पर। तो जब 10 से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दस एक्स बराबर। जब इसको 10 से गुना करेंगे तो होता क्या है, एक अंक ही इधर खिसक जाता है, यानी कि ये two point two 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 अपना डॉट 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 होते रहेगा। तो इसको इक्वेशन सेकेंड मान लेंगे। अब करेंगे क्या, सेकेंड में से फ़र्स्ट को घटाएँगे, यानी कि बड़ा में से छोटा को घटाते हैं। तो लिखेंगे समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर। देखिए अब दस एक्स में से एक एक्स घटेगा तो कितना बचेगा, नाइन एक्स। और जब इसमें से इसको घटाते हैं, जैसे देखिए दो पॉइंट दो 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 है, ये ज़ीरो पॉइंट दो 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 है, तो यहाँ देखिए ज़ीरो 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 और दो में तो दो, यानी कि दो आएगा। तो यहाँ से x का वैल्यू जब निकालेंगे तो क्या आएगा, दो बाय नौ। ठीक है, जब ये दो नंबर में आएगा तो ऐसे ही हमको बनाना पड़ेगा। चलिए अब इसी पर नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। जैसे देखिए दूसरा क्वेश्चन, अब zero point two five four है, इसमें फाइव फोर पर रेकरिंग है, दो पे नहीं है। तो फिर हम इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, x। तो माना कि x बराबर zero point two five four पर में फाइव फोर पर रेकरिंग। अब रेकरिंग मतलब होता है जिस अंक पर रेकरिंग रहता है वही संख्या बार बार दोहराते रहते हैं, यानी कि टू पर रेकरिंग नहीं है, सिर्फ फाइव फोर पर है, यानी कि five four five four five four ऐसे कर करके डॉट डॉट चलते रहेगा। तो इसको समीकरण कितना मान लेते हैं हम लोग, एक। अब देखिए जितना अंक पे रेकरिंग नहीं है, तो कितना अंक पे रेकरिंग नहीं है पहले, द एक अंक पे, तो हाँ, तो दोनों तरफ सबसे पहले जितना अंक पे रेकरिंग नहीं रहता है उतना से गुना करते हैं। तो दोनों तरफ दस से गुना करने पर, तो देखिए अब जब दस से गुना करेंगे तो ये यह क्या हो जाएगा, टेन एक्स बराबर, हम बोले थे जब इसको एक दस से गुना करते हैं तो एक अंक इधर खिसकता है तो यानी कि हो जाएगा two point five four five four five four. इसको समीकरण कितना मानना पड़ेगा? और डॉट डॉट ही चलता रहेगा। इसको समीकरण मान लेंगे दो। अब देखिए, अब हम ऊपर वाले क्वेश्चन बोले थे जितना अंक पे रखने रहता है उतना से गुना करते हैं, तो इस क्वेश्चन में कितना अंक पे रखेंगे है? दो अंक पे, तो हमको कितना से गुना करना पड़ेगा? एक सौ से। तो फिर यानी कि पुनः दोनों तरफ एक सौ से गुना करने पर, तो देखिए अब दस को जब एक सौ से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? एक हजार एक्स। और इसको जब एक सौ से गुना करेंगे तो अभी दो जीरो है तो दो अंक इधर आएगा, यानी कि टू फाइव फोर आ गया। उधर बचा कौन जी? Five four five four five four, मतलब डॉट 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 इसी प्रकार बस जाता रहेगा। इसको समीकरण कितना मान लेंगे? तीन। अब बड़ा में से छोटा को घटाते हैं तो समीकरण तीन में से समीकरण किसको घटाएंगे? दो को। यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाने पर, तो देखिए अब एक हजार एक्स है समीकरण तीन और समीकरण दो कितना है? दस एक्स। आप देखिए यहाँ टू फाइव फोर है, two five four point five four five four five four, इसमें से घटाना है हमको two point five four five four five four को, तो क्या आ जाएगा यहाँ zero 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 और चार में से दो तो दो फाइव टू, और पॉइंट के बाद जीरो का वैल्यू ही नहीं होता, यानी कि दो सौ बावन। तो एक हजार में से जब हम लोग दस एक्स को घटाएंगे तो कितना बचेगा? नौ सौ नब्बे एक्स बराबर दो सौ बावन। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? दो सौ बावन बाय नौ सौ नब्बे। अब हम लोग इसको काट देते हैं, दो से दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छक बारह, दो चौक आठ, एक नौ, दो नौ अठारह, दो पच्चीस दस। फिर देखिए अब नौ से कटेगा, तीन से काटते हैं, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, तीन पच्चीस पंद्रह, फिर तीन से चौदह पचपन, यानी कि x का वैल्यू कितना आ गया अब? चौदह बटे पचपन, यही आंसर। देखिए इसी प्रकार सेम क्वेश्चन हम लोग एक बार एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, जैसे zero point three six nine, इसमें सिक्स नाइन पर रेकरिंग है, तो हम लोग मान लेंगे, माना कि x मानते हैं हमेशा, तो माना कि x बराबर zero point three six nine में सिक्स नाइन पर रेकरिंग है, यानी कि x बराबर क्या हो जाएगा अब जीरो पॉइंट थ्री, जिस अंक पर रेकरिंग रहता है यानी कि वही संख्या बार बार आती है, six nine six nine dot dot ये आते ही रहेगा। इसको हम लोग समीकरण कितना मान लेते हैं, एक। अब देखिए जितना अंक पर रेकरिंग नहीं है उतना जीरो से पहले गुना करेंगे, तो एक अंक पर रेकरिंग नहीं है तो हमको कितना से गुना करना पड़ेगा, दस से। तो लिखेंगे दोनों तरफ दस से गुना करने पर, तो जब हम लोग दस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा दस एक्स, और इसको जब दस से गुना करेंगे तो एक अंक इधर आएगा, यानी कि three point six nine six nine six nine dot dot चलता रहेगा। इसको समीकरण कितना मानते हैं, दो। अब जितना अंक पर रेकरिंग है उतना जीरो से गुना करते, ऊपर वाले क्वेश्चन में ही हम कह दिए थे, तो यहाँ पर कितना अंक पे रेकरिंग है, दो अंक पे, तो अब पुनः कितना से गुना करना पड़ेगा, दो जीरो से, यानी कि एक सौ से। तो पुनः दोनों तरफ एक सौ से गुना करने पर। तो जब एक सौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? एक हजार एक्स बराबर। अब दो अंक इधर खिसकेगा, यानी कि three six nine point six nine six nine six nine dot dot. इसको समीकरण कितना मान लेंगे? तीन। अब क्या करेंगे? समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाएँगे। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाने पर। तो जब समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाएँगे तो एक हजार एक्स में से दस एक्स को घटाएँगे और इधर three six nine six nine six nine six nine में से थ्री पॉइंट समीकरण दो क्या है? Six nine six nine six nine, तो कितना हो जाएगा? ज़ीरो। इधर तो टोटल ज़ीरो ही आता है। नौ में से तीन छः छः तीन, यानी कि तीन सौ छियासठ आएगा, तीन सौ छियासठ। तो इसमें से इसको जब घटाएँगे तो कितना हो जाएगा? नौ सौ नब्बे एक्स बराबर तीन सौ छियासठ। तो x का वैल्यू जब निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? तीन सौ छियासठ बाय नौ सौ नब्बे। अब काटते हैं तीन से, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, ज़ीरो। अब दो से दो छक बारह, दो एकम दो, दो एकम दो, दो छक बारह, दो पच्चीस दस। तो x बराबर कितना आ गया? Sixty one by one six five. यही क्या हो जाएगा आंसर। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं इस पर। चार नंबर, जैसे अब 1.8 पर रेकरिंग रहेगा तो हम लोग कैसे बनाएँगे सो देखते हैं। तो हम लोग इसको x मान लेते हैं, तो पुनः x ही मानेंगे। माना कि x बराबर 1.8, जिसमें किस पर रेकरिंग है? 8 पे। तो जिस अंक पर रेकरिंग रहता है वही संख्या बार बार आती है। तो यानी कि x बराबर क्या हो जाएगा?
One point eight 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 dot dot यही आते रहेगा। तो इसको समीकरण कितना मानते हैं? एक। अब देखिए, हम बोले थे जितना पॉइंट के उधर वाला में जितना अंक पे रेकरिंग नहीं रहता उतना भी ज़ीरो से गुना होता है, और जितना अंक पे रेकरिंग रहता है उसमें भी ज़ीरो से ही गुना होता है। तो अभी कितना अंक पे रेकरिंग है? एक अंक पे रेकरिंग है। तो इसलिए हम लोग कितना से गुना करेंगे? दस से। तो दोनों तरफ़ दस से गुना करने पर, तो देखिए जब दस से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? दस एक्स, और यहाँ एक अंक इधर आ जाएगा तो अब हो जाएगा अट्ठारह point eight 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 dot dot. इसको समीकरण कितना मान लेंगे हम लोग? दो। अब क्या करते हैं, समीकरण दो मतलब बड़े वाले में से समीकरण छोटे वाले को घटाते हैं, यानी कि समीकरण दो में से समीकरण एक को घटाने पर, तो देखिए दस एक्स में से एक्स घटाएँगे तो कितना हो जाएगा? नौ एक्स, और यहाँ अट्ठारह पॉइंट आठ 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 में से वन पॉइंट आठ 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 घटाएँगे तो हो जाता है सत्रह। दिखा देते हैं, अट्ठारह पॉइंट एट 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 में से one point eight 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 जब घटाएँगे तो zero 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 seven one यानी कि हो जाएगा सत्रह। तो x का वैल्यू निकालेंगे कितना हो जाएगा? सत्रह बटे नौ। जब इसको इससे भाग देंगे तो एक पूर्णांक आठ बाय नौ, यही क्या हो जाएगा आंसर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव फिर देखिए, दो पॉइंट एट पर रेकरिंग है, तो फिर इसको मान लेंगे x, तो माना कि x बराबर दो पॉइंट एट पर रेकरिंग। तो अब जितना अंक पे रेकरिंग रहता है वही संख्या बार बार दोहराती है, तो x बराबर दो पॉइंट एट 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 अपना दोहराते रहेगा। तो इसको समीकरण कितना मान लेते हैं? एक। अब जितना पॉइंट के उधर वाले मतलब आर एच एस वाले में जितना अंक पे रेकरिंग रहता है उतना से दस से गुना करते हैं, तो यहाँ पर कितना से गुना होगा? एक जीरो से, यानी कि दस से। तो दोनों तरफ दस से गुना करने पर, तो जब इसको 10 से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? दस एक्स, और इसको जब करेंगे तो एक अंक इधर चला आता है तो आ जाएगा अट्ठाईस point eight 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 dot dot. इसको समीकरण कितना मान लेंगे? दो। अब क्या करते हैं, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाते हैं, तो समीकरण दो में से समीकरण एक को क्या करने पर, घटाने पर, तो दस एक्स में से एक एक्स घटा देंगे तो नौ एक्स, और अट्ठाईस पॉइंट आठ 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 में से घटाएंगे दो पॉइंट आठ आठ को, कितना आएगा? छब्बीस। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? छब्बीस बाय नाइन। तो जब इसको भाग दे देंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, यानी कि आठ नौ, यानी कि दो पूर्णांक आठ बाय नौ आंसर हो जाएगा मेरा। चलिए आगे क्वेश्चन और देखते हैं इसी प्रकार। Question number six, four point nine three seven में थ्री सेवन पर रेकरिंग है। तो फिर क्या करेंगे, इसको x मानते हैं, तो माना कि x बराबर four point nine three seven में थ्री सेवन पर रेकरिंग, तो इनके x बराबर क्या हो जाएगा? फोर पॉइंट नाइन, और जिस संख्या पर रेकरिंग रहता है यानी कि वही संख्या बार बार आती है, तो three seven three seven three seven dot dot आते रहेगा। इसको हम लोग समीकरण कितना मान लेंगे? एक। ठीक है, अब देखिए पॉइंट के उधर वाले आर एच एस में एक अंक पर रेकरिंग नहीं है, तो सबसे पहले कितना से गुना करना पड़ेगा? दस से। तो यहां पर लिखेंगे दोनों तरफ दस से गुना करने पर, तो दस से जब गुना करेंगे कितना हो जाएगा? दस एक्स बराबर यहाँ फोर, एक अंक इधर खिसक जाएगा, यानी कि forty nine point three seven three seven three seven dot dot यही आएगा। इसको समीकरण कितना मान लेंगे? दो। अब कितना अंक पे रख लेंगे? दो अंक पे, तो अब हमको कितना दो जीरो से गुना करना पड़ेगा, यानी कि एक सौ से। तो दोनों तरफ, सॉरी पुनः दोनों तरफ एक सौ से गुना करने पर तो एक सौ से जब गुना करेंगे तो ये हो जाएगा कितना? एक हजार एक्स। अब यहाँ दो अंक इधर आ जाएगा तो forty nine three seven point three seven three seven dot dot आएगा। चलिए सॉरी हम्म इसको समीकरण हम लोग कितना मान लेंगे? तीन। अब क्या करेंगे, बड़ा वाला में से छोटे वाले को घटाते हैं, यानी कि समीकरण तीन में से समीकरण दो को क्या करने पर, घटाने पर। तो देखिए यहाँ एक हजार एक्स है, यहाँ दस एक्स है, एक हजार एक्स माइनस दस एक्स। यहाँ आप देखिए घटा करके हम लोग देख लेते हैं, forty nine three seven point three seven three seven three seven अपना आएगा। यहाँ forty nine point three seven three seven three seven आते रहेगा। यहाँ ज़ीरो ज़ीरो, इधर तो सब ज़ीरो ही आता है। यहाँ देखिए सत्रह में से नौ तो आठ, बारह में से चार तो आठ आठ आठ, यानी कि आ जाएगा हमको फोर एट एट एट। तो यहाँ आ जाएगा नौ सौ नब्बे एक्स बराबर फोर एट एट एट। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू जब निकालेंगे तो four eight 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 by nine nine zero. अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इसमें इसको भाग देंगे, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा मेरा। या सिंप्लीफाई कर लेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को। जैसे ऊपर वाले ही संख्या में सेवन नंबर क्वेश्चन लेते हैं, तो जैसे four point nine three seven में थ्री सेवन पर रेकरिंग था। अब ऐसा करते हैं जो सिर्फ सेवन पर रेकरिंग रहेगा तो कैसे बनेंगे, तो देखिए फिर हमको क्या करना पड़ेगा, एक्स मानना पड़ेगा। तो माना कि x बराबर four point nine three seven में सिर्फ़ सेवन पर रेकरिंग। तो अभी देखेंगे पॉइंट के ऊ तरफ़, यानी कि आर एच एस में दो अंक पे रेकरिंग नहीं है, यानी कि दो ज़ीरो, यानी कि सबसे पहले अब हमको एक सौ से गुना करना पड़ेगा। पहले एक बार लिख लेते हैं, four point nine three seven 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 dot dot रहेगा। इसको समीकरण कितना मान लेंगे, एक। तो अभी पॉइंट के उधर में दो अंक पे रेकरिंग नहीं है, यानी कि हमको एक सौ से गुना करना पड़ेगा। तो दोनों तरफ़ एक सौ से गुना करने पर, तो एक सौ से गुना करेंगे, अभी यह हो जाएगा ये एक सौ एक्स, और जब इसको करेंगे तो दो अंक इधर खिसकेगा, इनकी ऐसे चार सौ तिरानवे point seven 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 dot dot होगा। इसको समीकरण मान लेंगे हम लोग दो। अब एक अंक पर रेकरिंग था तो जितना अंक पर रेकरिंग रहता है उतना से गुना करते हैं, तो अभी कितना से गुना करेंगे, एक पर रेकरिंग है यानी कि दस से। तो पुनः दोनों तरफ़ दस से गुना करने पर, तो अब दस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक हजार एक्स बराबर चार सौ तिरानवे, फिर एक अंक इधर खसकेगा यानी कि seven point seven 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 dot dot, इसको समीकरण हम लोग तीन मान लेंगे। अब क्या करेंगे, समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाएँगे, तो समीकरण तीन में से समीकरण दो को घटाने पर, तो जब घटाएँगे एक हजार एक्स में से एक्स जब घटाएँगे, एक हजार एक्स में से एक सौ एक्स घटाएँगे, और इधर उधर तो सब ज़ीरो ज़ीरो ही आ जाएगा, यानी कि उनचालीस सैंतीस में से जब हम चार सौ तिरानवे को घटाएँगे तो यहाँ आ जाएगा मेरा नौ सौ एक्स बराबर चार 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 चार, यानी कि चार चार आएगा। तो x बराबर आ जाएगा चार चार बाय नौ सौ। जब हम इसको हल करेंगे, चार से काटते हैं तो one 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 by दो दो, पाँच। जब इसको अब इससे भाग देंगे तो मेरा आ जाएगा चार पूर्णांक दो सौ ग्यारह बाय दो सौ पच्चीस। यही मेरा क्या हो जाएगा? आंसर। ठीक। इसी तरह आप लोग इस दो चार क्वेश्चन हम लिखते हैं, उस क्वेश्चन पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे दो point four one seven eight है तो इसमें वन सेवन एट पर रेकरिंग। दूसरा क्वेश्चन जैसे हम लोग लेते हैं फोर पॉइंट सेवन, इसमें सेवन पर रेकरिंग। तीसरा क्वेश्चन लेते हैं zero point zero five two, इसमें ज़ीरो फाइव टू पर रेकरिंग। चौथा क्वेश्चन लेते हैं हम लोग forty eight, forty one point two three, इसमें सिर्फ़ थ्री पर रेकरिंग। फाइव नंबर क्वेश्चन लेते हैं one point zero zero five seven, इसमें फाइव सेवन पर रेकरिंग। छठा क्वेश्चन लेते हैं two point one eight five, इसमें एट फाइव पर रेकरिंग। सातवां क्वेश्चन लेते हैं one point two two four, इसमें फोर पर रेकरिंग। आठवां क्वेश्चन लेते हैं हम लोग two point one two three four five, इसमें फोर फाइव पर रेकरिंग। नौवां क्वेश्चन लेते हैं two point three five seven, इसमें थ्री सेवन फाइव पर रेकरिंग। और दसवां और सबसे लास्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग three point four two five seven, इसमें सिर्फ़ सेवन पर रेकरिंग। इस सब क्वेश्चन पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं, ऐसा ही बनेगा। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। ठीक।